दोस्तों, suzlon energy की बात करें तो स्टॉक के अंदर गुरुवार को अपर सर्किट लग गया। क्या फिर से यहाँ पे अपर सर्किट का दौर शुरू होगा या फिर अभी भी गिरावट की संभावना बाकी है? स्टॉक 50 तक जाके आ चुका है, क्या फिर से 50 को क्रॉस करके 100 की तरफ स्टॉक आगे बढ़ने वाला है या फिर आने वाले समय स्टॉक फिर नीचे की तरफ आता हुआ दिखाई देगा? तो यहाँ पे कुछ अपडेट है जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। अदानी ग्रुप की तरफ से बड़ा फैसला किया गया है जिसका क्या फायदा सुजलॉन को हो सकता है वो भी समझने की कोशिश करेंगे। अब क्वार्टर फोर भी आने वाला है, क्या क्वार्टर थ्री की तरह क्वार्टर फोर भी बेहतर रहने की उम्मीद है? वैसे कंपनी देख सकते हो कि अपने सारे कर्ज को चुका चुकी है, कंपनी के पास इस समय कैश फ्लो भी है और बहुत सारे ऑर्डर पेंडिंग है जो आने वाले समय कंपनी कंप्लीट करेगी। तो क्या ऐसे में इसकी प्राइस बढ़ सकती है, जानने की कोशिश करेंगे। वैसे कंपनी अब मिड कैप भी बन चुकी है जो पहले स्मॉल कैप हुआ करती थी। साथ में आप देखें तो मॉर्गन स्टैनली के इंडेक्स में इसको शामिल कर दिया गया है, साथ में एफ टी एस सी के वर्ल्ड इंडेक्स में भी शामिल कर दिया गया है। क्या ऐसे में इसमें जो ग्लोबल निवेश है वो आएगा, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले गुरुवार के कारोबार की बात करें, क्लोजिंग 40.40 पर रही है, जहाँ पे 5% का अपर सर्किट लगा, यानी स्टॉक फिर से 40 को क्रॉस किया है। पिछले दिनों स्टॉक 36 तक आ गया था और दो बार ऐसा हुआ है जब स्टॉक ऊपर के लेवल से नीचे की तरफ आया, यानी एक तरह से 35 का इसका एक मजबूत सपोर्ट है नीचे, जिसके नीचे स्टॉक के जाने की संभावना काफ़ी कम बनती है। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो ब्रोकरेज हाउस है आनंद राठी, उन्होंने यहाँ पे इसका 50 का टारगेट दिया है। उनके हिसाब से आने वाले समय स्टॉक 50 को टच कर सकता है। और आप देख सकते हो कि अदानी ग्रुप जो है कुछ बड़े फैसले लेने जा रहे हैं जिसका फायदा भी देखने को मिल सकता है। विंड एनर्जी मार्केट में सुजलॉन की हिस्सेदारी 32% है और आने वाले समय यह एक बड़ी भूमिका निभा सकता है, यह कहना है आनंद राठी का। और कंपनी का जो वित्तीय मुनाफा है 2024-26 के बीच 64 पर सालाना दर से बढ़ने की उम्मीद है। वैसे कुछ ब्रोकरेज हाउस ने जोखिम भी बताया, उनका कहना है कि कंपनी के सामने कई रिस्क भी है, प्रतिकूल सरकारी पॉलिसी, विंड टरबाइन जनरेटर में उम्मीद से धीमी गति और बड़ा या फिर कंपटीशन सुजलॉन के लिए एक बड़ा जोखिम बन सकता है। तो कुछ रीज़न है जो इसको दबाव में ला सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हो कि जिसने भी इसमें निवेश किया होगा पिछले कम समय में, यानी एक साल में इसने 5 गुना आपका रिटर्न कर दिया है और काफ़ी शानदार तरीके से स्टॉक दौड़ा है। यानी आपका 1 लाख रुपए का जो इन्वेस्टमेंट था वो 5 लाख हो चुका है लोगों का, काफ़ी बेहतर रिटर्न मिला है। और आप देख सकते हो कि 411% का इसने ज़बरदस्त रिटर्न है पिछले एक साल में। स्टॉक देख सकते हो कि 40 पर पहुंचा है और वैसे 52 वीक का जो हाई लेवल है वो 50.60 का है और लो है वो 6.95 का, तो ऊपर के लेवल से अभी भी इसमें आपको करेक्शन दिखाई देगा।
वैसे देख सकते हो कि 2008 में 4 जनवरी को ये 373 के आसपास ट्रेड करता है स्टॉक, जो 6 सितंबर 2013 को गिर के पाँच रुपये के आसपास आ गया था। भारी भरकम गिरावट हुई, लोगों को बहुत ज़्यादा नुकसान भी हुआ, लेकिन जिसने निचले लेवल से खरीदारी की उसको ज़बरदस्त रिटर्न भी यहाँ पे मिल रहा है। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि अदानी ग्रीन एनर्जी आने वाले समय में यानी 2030 तक 45 गीगावाट का निवेश करने जा रहे ग्रीन एनर्जी सेक्टर के लिए। तो गौतम अदानी की तरफ से बड़ा अनाउंसमेंट किया गया है, 45 गीगावाट की कैपेसिटी यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया जिसमें सोलर और विंड प्रोजेक्ट शामिल होंगे। तो आप ये देख सकते हो कि इसका सीधा फायदा सुजलॉन को मिलने की संभावना है, क्योंकि suzlon energy पहले से ही अदानी ग्रुप के लिए जितने उनके विंड एनर्जी के प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट करती है। यानी ये कंपनी उनके लिए विंड टर्बाइन निर्माण करती है, उसको इंस्टॉल करती है और उसको मेंटेनेंस सर्विस प्रोवाइड करती है। तो इसी तरह से इंडिया के जो बड़े बड़े कॉर्पोरेट हाउस है वो जो आने वाले समय विंड एनर्जी सेक्टर में नए प्रोजेक्ट शुरू करेंगे वो सारे ऑर्डर है जो सुजलॉन को मिल सकते हैं। और ऐसे में ऑलरेडी देख सकते हो कि इससे पहले भी देखो फोर्टीन पॉइंट थ्री मेगावाट का ऑर्डर अदानी ग्रीन ने इनको दिया हुआ है सुजलॉन को, जो आने वाले समय देख सकते हो कि कंप्लीट होता हुआ दिखाई देगा। तो लगातार आप समझ सकते हो कि बहुत सारे प्रोजेक्ट कंपनी को मिल रहे हैं और ऐसे में सुजलॉन के लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटी, अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो सुजलॉन में ये निवेश का बिल्कुल सही मौका है, क्योंकि सबसे जो बड़ी बात है कि suzlon energy अपने सारे टेंशन से बाहर निकल चुकी है। जो सबसे बड़ा भारी भरकम कर्ज था उसको खत्म किया है, 2000 करोड़ के आसपास कर्ज था 2020 के पहले, वो सारा खत्म हो चुका है कर्ज, और कंपनी इस समय छः सात सौ करोड़ के कैश फ्लो के साथ में, और साथ में जो प्रमोटर है उन्होंने अपने सारे गिरवी शेयर छुड़ा लिए गए थे, जो लगभग 99% शेयर गिरवी थे 2020 तक। तो लगातार जो प्रमोटर कोशिश भी कर रहे हैं और इसका नतीजा है कि क्रिसिल ने इसकी रेटिंग को बढ़ा दिया है। आप देख सकते हो कि जो ट्रिपल बी प्लस की जो रेटिंग थी उसको अब ए टू प्लस कर दिया गया है, तो रेटिंग अपग्रेड हो चुकी है। और क्रिसिल का ये भी कहना है कि जिस तरह से इनकी ऑर्डर बुक मजबूत है, फाइनेंशियल सेल सुधरी है, आने वाले समय सुजलॉन अपने सारे कर्ज को जो भी कंप्लीट कर सकते हैं वो चुका सकते हैं और जो इनकी जो सेहत है वो आने वाले समय और अच्छी होती हुई दिखाई देगी। तो क्रिसिल ने लगातार रेटिंग बढ़ा दी है, यह एक शुभ संकेत है। तो कुल मिला के आप देख सकते हो कि रेटिंग एजेंसी इसकी रेटिंग को बढ़ा रही है। इसके अलावा जो ग्लोबल इंडेक्स है, चाहे मॉर्गन स्टैनली का इंडेक्स हो या फिर एफ टी एस सी का जो इंडेक्स हो, वर्ल्ड इंडेक्स जो यूके से ऑपरेट होता है, उसमें इसको शामिल किया गया है। इसका मतलब यह है कि जो ग्लोबल फंड हाउस है वो भरोसा करे सुजलॉन के ऊपर और सुजलॉन में लगातार इन्वेस्टमेंट आ रहा है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए बहुत अच्छा मौका है कि इसमें खरीदारी कर सके। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर फिलहाल अभी स्टॉक से थोड़े दूर रहे, क्योंकि जिस तरह से सेबी का जो नया गाइडलाइन आया कि मिड कैप और स्मॉल कैप से जो निवेश है उसको थोड़ा सा कम करें म्यूचुअल फंड को, ये कहा गया है। और ऐसे में हो सकता है कि यहाँ से कुछ म्यूचुअल फंड का भी जो होल्डिंग है ट्रिम होती हुई दिखाई देगी, क्योंकि स्टॉक ऑलरेडी बहुत ज़्यादा दौड़ चुका है। बहुत सारे म्यूचुअल फंड ने बीस रुपये पच्चीस रुपये के आसपास खरीदारी की हुई है, उनका इन्वेस्टमेंट अभी भी डबल के आसपास हो रहा है। ऐसे में हो सकता है उनका निवेश यहाँ से कुछ निकले और इसीलिए आपको शॉर्ट टर्म इन्वेस्ट को वेट करना चाहिए, एक बार स्टेबल होने दें स्टॉक को। लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट के लिए तो बहुत ही अच्छा मौका है, खरीदारी इसमें की जा सकती है।
अब एक बार हम इसकी परफॉर्मेंस को देखते हैं बीएसई इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ में और बीएसई मिड कैप के साथ में, क्योंकि ये कंपनी पूरा इंफ्रा प्रोजेक्ट करती है, इसलिए इसको उसके साथ कैटेगरी में ऐड किया गया है बीएसई इंफ्रा कैटेगरी में। तो पिछले पाँच सालों में देखें तो suzlon energy ने यहाँ पे 45% का शानदार रिटर्न दिया है। इस दौरान S N P B S E infrastructure के अंदर 22% की तेज़ी बनी है और बीएसई मिड कैप की बात करें तो यहाँ पे 20% की तेज़ी बनी है। तो विनर आपको यहाँ पे बिल्कुल देख सकते हो suzlon energy ही दिखाई देगा। अगर हम थ्री ईयर की बात कर ले तो suzlon energy ने 100% रिटर्न दिया ज़बरदस्त। इस दौरान S N P B S E infrastructure में 37% की तेज़ी बनी है और मिड कैप में 25% की तेज़ी बनी है। तो थ्री ईयर के हिसाब से भी विनर आपको सुजलॉन ही दिखाई देगा। अगर हम वन ईयर की बात करें तो सुजलॉन ने 461% का बम्पर रिटर्न दिया है। इस दौरान बीएसई इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर 103% की तेज़ी बनी है और यहाँ पे अगर बीएसई मिड कैप की बात करें यहाँ पे 67% की तेज़ी बनी है। तो वन ईयर के हिसाब से भी विनर आपको सुजलॉन ही दिखाई देगा। लेकिन पिछले तीन महीनों में देखें तो सुजलॉन में जो तेजी बनी है वो मात्र 9% है, जबकि बीएसई इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर 20% की ज़बरदस्त तेजी बन चुकी है। बीएसई मिड कैप 8% दौड़ा है। तो यहाँ पे विनर बीएसई इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा और उसके बाद सुजलॉन दिखाई देगा। वन मंथ की बात कर ले तो यहाँ पे सुजलॉन में 9.32% की गिरावट हो चुकी है, यानी वीकनेस दिखाई दे रही है। बीएसई इंफ्रा में इस दौरान 1.82% की गिरावट हुई है और बीएसई मिड कैप में 1.06% की गिरावट हुई है। यहाँ पे लूजर सुजलॉन है। ईयर टू डेट के हिसाब से सुजलॉन का रिटर्न 5.76% है, जबकि S N B S C infrastructure का जो रिटर्न है वो 19% है और मिड कैप का जो रिटर्न है वो 6.74% है। तो यहाँ पे विनर बीएसई इंडिया इंफ्रा दिखाई देगा। लेकिन ओवरऑल देखें तो स्टॉक में करेक्शन पूरा हो चुका है, एक बड़ी तेजी का स्टॉक तैयार हो रहा है। ऐसे में सुजलॉन में आपको लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश आपको जरूर करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.